लाभ के पद से जुड़े मामले में केजरीवाल सरकार के 21 विधायकों की सदस्यता को चुनौती देने वाले वकील प्रशांत पटेल को जान से मारने की धमकी मिली है। पटेल ने ट्वीट कर बताया है कि उन्हें किसी तमकीन अहमद नाम के व्यक्ति द्वारा धमकी दी गई है। उन्होंने ट्विटर पर एक मैसेज का स्क्रीनशॉट पोस्ट किया है, जिसमें धमकी भरा संदेश लिखा है। वहीं इस मामले पर आम आदमी पार्टी के बागी विधायक और दिल्ली सरकार के पूर्व मंत्री कपिल मिश्रा ने चिंता जताते हुए कहा है कि पटेल को इस तरह की धमकी मिलना चिंताजनक है, उनकी सुरक्षा को गंभीरता से लेना चाहिए। यह मामला साल 2015 के मार्च महीने से चल रहा है, जब अरविंद केजरीवाल ने अपने 21 विधायकों को संसदीय सचिव के पद पर नियुक्त किया था। चुनाव आयोग ने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से इन विधायकों को 13 मार्च 2015 से 8 सितंबर 2016 के बीच लाभ के पद के मामले में अयोग्य घोषित करने के लिए सिफारिश किया था, जिस पर राष्ट्रपति ने मंजूरी दी थी। लेकिन बाद में दिल्ली हाईकोर्ट ने विधायकों के अपील पर चुनाव आयोग को यह आदेश दिया था कि वो सभी आरोपी विधायकों के पक्ष को एक बार फिर से सुने।